हमारे चैनल हांटिंग ट्यूब को सब्सक्राइब करे और बेल आइकॉन दबाई लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए दोस्तो हाली में मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने वारेंस के कुछ रियल लाइफ केसे के बारे में बात किये थी और आप सबने उस वीडियो को धेर सारा प्यार दिया उस वीडियो के कमेंस में आप में से कई लोग मुझसे एक खास मूवी की रियल स्टोरी को बताने के लिए बोल रहे थे और उस मूवी का नाम है The Haunting in Connecticut तो आज इस वीडियो में मैं आप सबको The Haunting in Connecticut से जोड़ी सारी सची घढ़नाएं बताऊंगा जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे मैं आपको सज़ेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखे क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको इस टॉपिक से जोड़ी कुछ ऐसी Controversy इसके बारे में बताऊंगा जिसमें Warrens का नाम काफी बदनाम हुआ था इसके साथ इस वीडियो में कुछ बहुत स्ट्रॉंग सब्दो और Emotions का उपयोग किया गया है तो अगर आप ऐसे चीज़ों से डिस्टर्ब हो जाते हैं तो आप इस वीडियो को मत देखें The Haunting in Connecticut Attack 2009 में रिलीज हुई psychological horror film है जो की Warrens की real life case पे बनी है मूवी में हमें पात्रों के नाम बदल कर दिखाए गए हैं और स्टोडी को भी थोड़ा बढ़ा चरा कर बताया गया है तो इस वीडियो में मैं आपको मूवी की नहीं बलकि The Real Life Haunting in Connecticut की घटनाए बताऊंगा ये बात 30 जून 1986 की है जब Snedeker परिवार एक नए घर में रहने के लिए आते हैं जो की 208 मेरिटन अविन्यू साउथ हिंटन कनेक्टिकट में स्थित था Snedeker परिवार में कार्मेन और एल Snedeker के अलावा उनके तीन बच्चे और उनकी एक भांजी भी रहती थी इस परिवार ने घर सिफ्ट किया था क्योंकि उनके सबसे बड़े बेटे को हॉटकिन्स लिंफोमा नाम की विमारी थी जो कि एक तरह का कैंसर है और उसकी ट्रीट्मेंट जिस हॉस्पिटल में हो रही थी वो हॉस्पिटल इस घर से काफी नस्दीग था अब जिस जमीन पर ये घर थी वहां 1980 जे पहले कई सो सालों तक हालाहन फ्यूनिरल हूम था जहां लासों को दफनाया जाता था उन दिनों ये पड़िवार कुछ आर्थिक तंगी से गुजर रही थी और इसलिए उन्होंने इस घर को रेंट किया जो की बड़ा भी था और इसका रेंट भी कम था उन्हें ये बात बिलकुल नहीं पता थी कि ये घर कुछ सालों पहले तक एक फ्यूनिरल हूम था घर में शिफ्ट होते ही एल स्नेटकर को बेस्मेंट में जमीन खोदने वाले कुछ औजार मिले जिसे देखकर वो हैरान था ये वही औजार थे जिसकी मदद से पहले लासो को इसी बेस्मेंट में दफनाया जाता था स्नेटका के दोनों बेटों का बेडरूम बेस्मेंट में डाला गया क्योंकि वो घर का सबसे बड़ा कमरा था इस घटना के ठीक एक दिन बाद से ही यहाँ कुछ पारनॉर्मल इवेंट शुरू हो गया घर में रखी कुछ चीजे अपने आप गाइब हो जा रही थी और बच्चों का कहना था कि उन्हें घर में अकसर कुछ अंजान लोग घूमते हुए दिखते हैं इसके लावा स्नेटकर परिवार का सबसे बड़ा बेटा फिलिप अब कुछ अजीवो गरीब हड़कते करने लग गया था वो बार-बार बोलता था कि उसे कुछ इविल स्पिरिट्स घर में दिखाई देते हैं और वो लोग उसे कुछ गंदी बाते बोलते हैं कुछ ही समय में मानों फिलिप की जैसे परसनालिटी ही चेंज हो गई थी और वो हमेशा बहुत ही गुस्से में रहता था उसने कुछ पोएम्स लिखना शुरू कर दिया जिसमें वो मुर्दों के साथ सारीडिक संबंद बनाने की बात करता था ये सब बहुत हैं डिस्टरबिंग था और हद तो तब हो गई जब एक दिन फिलिप ने अपनी कजन टैमी पे हमला बोल दिया और वो उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिस किया इस घटना के बाद एलन और कार्मेन स्नेटकर ने फिलिप को अस्पताल भेज दिया और उन्हें ने डॉक्टर से पूछा कि क्या ये सब उसके रेडियोलोजिकल इलाज के साइड एफेक्ट्स हैं डॉक्टर ने साफ बताया कि इस इलाज का कोई साइड एफेक्ट्स नहीं होता है और फिलिप को साइड मल्टिपर पोर्सनालिटी डिसॉर्डर हुआ है इसके बाद फिलिप 2400 गंटे अस्पताल में रहता था और कई लोग उसे पागल भी समझने लगे थे इस घटना के ठीक एक दिन बाद कार्मेन को मॉप वाटर बिकुल लाल रंका दिखा मानो जैसे वो पानी नहीं बलकि खून हो इसके साथ उस घर में किसी लास के सर जाने की बदबू भी आने लगी एलन स्नेटकर भी थोड़ी अजीब सी बरताओ करने लगा था और उसने घर के सारे लाइट बल्प्स को ये बोल कर निकाल दिया कि उनका बिजले बिल बहुत जादा आ रहा है और उसको कम करने के लिए अब सभी लोग अंधेरे में रहेंगे स्नेटकर परिवार को इस घर में कुछ पुराने तस्वीर और कुछ वस्तु मिली जो कि शायद यहां दफनाए गए लोगों की थी इसके अलावा कई बार घर में कुछ सामान अपने आप हिल जाती थी और एक बार तो घर में टंगा परदा टैमी को गला घोट कर उसे मारने के भी कोशिस किया कार्मेन का कहना था कि घर में कभी-कभी उन्हें ऐसा महसूस होता था मानो कोई उनके साथ जवरदस्ती कर रहा हो यह कोई अद्रश एंटिटी थी जो कि ऐसा करती थी और इसको टैमी और एलन ने भी महसूस किया कार्मेन का ये तक कहना था कि उसे घर में दो भूत भी दिखाई दिये एक के काले लंबे बाल थे और उसकी आखे काली थी और दूसरे भूत की बाल और आखे वाइट थी और उसने एक टक्सीडो पहन रखा था इस तरह की घटनाय लगाता और बढ़ती जा रही थी इसलिए कार्मेन ने एड और लॉरेन वारेंस को कॉन्टैक किया जो की फॉरन इस घर की तहकीकात के लिए कनेक्ट टिकेट पहुँचे इनके साथ जॉन हैफिस और कुछ दूसरे पारनॉर्मल इन्विस्टिकेटर्स भी थे ऐसा कहा जाता है कि इन्विस्टिकेटर्स के घर में आते हैं इन प्रेत आक्माओं ने इन पे हमला बोल दिया जिसके डर से दो इंविस्टिगेटर्स फॉरन भाग खड़े हुए कई लोगों को अधिर्श शक्ती ने थपड मारा और कई लोग जमीन पे अपने आप ही गिर पड़े वारंस ने इस पूरी प्रॉपर्टी की एक्जॉसिजम करने की सोची और एक्जॉसिजम के दोरान कुछ बहुत ही डिस्टॉबिंग बाते सामने आई वारंस के मुताबिक इस फ्यूनरल होम पे पास्ट में किसी एक ताबूत बनाने वाले ने कई लासों के साथ सारे रिक संबंद बनाया था इस घटना के कारण उन आत्माओं को मुक्ती नहीं मिली और अब वो इस घर में रहने वाले लोगों के साथ भी सेम बरताओ करते थे या फिर उन्हें परिशान करते थे इस एक्जॉसिजम के प्रक्रिया कई दिनों तक चली और अंत में ये घर इस आत्माओं के चपेट से बाहर हो गया वार्निस ने इस घर को सुरक्षित करार दिया और सब कुछ मानो ठीक हो चुका था लेकिन क्या सच में सब कुछ ठीक हुआ हाला कि एक्जॉसिजम के बाद यहां कोई भूदिया घटनाय नहीं हुई लेकिन इस केस के पबलिक होने के कारण हाजारों विवाद उठे इस घर में स्निटकल से पहले रह रहे परिवार ने ऐसी स्टेटमेंट दी कि उनके साथ वहां कुछ भी पारानॉर्मल नहीं हुआ था यहां तक कि बाद में आये लोगों काफी मानना था कि घर एकदम नॉर्मल है और यहां कुछ भी पारानॉर्मल नहीं है इसके अलाबा एक बहुती बड़ा खुला सा तब हुआ जब रे गॉटन जो कि इस इंसिडेंट पे किताब लिख रहे थे उनका बया सामने आया इस किताब का नाम था इन दर डार्क प्लेस फिट वारेंस अन दर स्नेटकर्स और रे का कहना था कि जब वो सच्ची घटनाओं को लिखने के लिए स्नेटकर्स से मिले तो उन सब की स्टोरी एक दूसरे से अलग थी यहां तक कि पारनॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स के एक्जॉसिजम प्रक्रिया वाली कहानी बे बिलकुल अलग अलग थी जब रे ने ये बात वारेंस को बोली तो एड वारेंस ने कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया जो कि हैरान कर देने वाला था रे ने इस बात के खुला सा 27 अप्रील 1999 में किया और एड वारेंस की स्टेटमेंट कुछ ऐसी थी ये पूरी पडिवार पागल है इनफाक्ट हमसे जो कोई पडिवार भी मदद मांग दी है वो सब पागल होते हैं कोई भी सही मिजाजवाल आदमी हमारे पास क्यों आएगा तुम बस इस किताब में कुछ भी रिलेटेबल कहानी लिख कर इसे पूरा करो और द्यान रहे इस कहानी को बहुत ही डराबना होना चाहिए इस स्टेटमेंट के पबलिक में आने के बाद कई विवाद उठे और लोग इस कहानी को जुठलाने में लग गए कई लोगों का विश्वास वारेंस पर से उठ गया और ये वाकई में वारेंस के लिए एक मुश्किल की घरी थी इस घर में बाद में रहने आए लोगों ने बताया कि यहां कुछ भी पारानॉर्मल नहीं है और उन्हें परिशानी किसे भूत से नहीं बलकि लोगों से होती है जो कि इस घर को भूतिया मानकर तस्वीर लेने आते हैं और उनके बच्चों को ये बूलकर डराते हैं कि उनका घर भूतिया है कई रिपोर्टर्स का ये तक कहना था कि कार्मेन और एलन स्नेटकर की कहानी भी अलग-अलग थी और ये सब एक होक्स था कई लोग मानते हैं कि स्नेटकर परिवार ने ये सब नाटक प्रचलित होने और पैसो की लालच में किया अब अगर हम फिलिप की बात करें तो इसका इलाज कई दिनों तक चला और वो मानसिक तथा सारी रिग्रूप से बिलकुल ठीक हो गया आगे चलकर वो एक ट्रक ड्राइवर बना और उसके चार बच्चे भी हैं 9 जनवरी 2012 को फिलिप की मौत हो गई और इस मौत की वज़क कैंसरी थी जो कि उसे दुबारा हो गई थी Discovery Channel ने इस केस पर documentary बनाई और इस पर एक मूवी 2009 में release हुई जिसका नाम है The Haunting in Connecticut तो मेरा आज का सवाल आप सब से है कि आपको क्या लगता है क्या सच में ये घर haunting थी या फिर ये सब सिर्फ एक नाटक था क्या सच में Ed Warren ने ऐसी कुछ statement दी थी या फिर book writer Ray Gorton ने जूट बोला आप अपने जवाब हमें comments में बताएं और अगर आपके पास कोई सवाल हो तो वो भी हमें comments में ही पूछ ले अगर आपके पास कोई सुझाओ हो भी मत भूले क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसे वीडियो लाते रहते हैं